नमस्कार दोस्तों, YouTube चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आपने देखा ही होगा इंडस्ट्री में काफ़ी ऐसे नट बोल्ट्स होते हैं जो सूत में मेजर किए जाते हैं और उनके लिए जो टूल यूज किए जाते हैं वो भी सूत में आते हैं। तो आज हम इस वीडियो में सूत को mm में कैसे कन्वर्ट करते हैं वो देखेंगे और सूत को लिखा कैसे जाता है वो भी आज हम इस वीडियो में क्लियर करेंगे। तो वीडियो का टॉपिक अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों अगर हम एक इंच की बात करें तो एक इंच इक्वल होता है आठ सूत के, यानी एक इंच में आठ सूत होते हैं। एक इंच दोस्तों इक्वल होता है 25.4 mm के। अगर हम mm में देखेंगे तो एक इंच इक्वल होता है 25.4 mm के, यानी हम ये भी बोल सकते हैं कि आठ सूत इक्वल होता है 25.4 mm के। तो अगर हम एक सूत की वैल्यू निकालेंगे तो 25.4 को डिवाइड कर देंगे आठ सूत के साथ, तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो इक्वल होगी एक सूत के, यानी एक सूत इक्वल होता है 3.175 mm के। तो दोस्तों ऐसे हमने एक सूत को तो कन्वर्ट कर लिया mm में और वैल्यू आई है 3.175 mm। तो अगर हमको एक सूत को लिखना हो तो हम इसको लिखेंगे वन बाई एट और इसके ऊपर दो कोमा के निशान लगाएंगे। और ये जो दो कोमा के निशान है ये इंडिकेट करते हैं कि ये वैल्यू जो है ये इंच साइज में है, यानी सूत में है। तो इसके बाद आता है डेढ़ सूत। तो अगर हमको डेढ़ सूत को कन्वर्ट करना है mm में तो हम क्या करेंगे, डेढ़ को मल्टीप्लाई करेंगे 3.175 mm के साथ। तो इसको कैलकुलेट करने के बाद हमारे पास आ जाएगा 4.762 mm, यानी डेढ़ सूत इक्वल होता है 4.762 mm के। और अगर हमको डेढ़ सूत को लिखना हो तो हम इसको कैसे लिखेंगे, तो इसको लिखेंगे थ्री बाय सिक्सटीन और ऊपर हम दो कोमा के निशान लगाएंगे। तो इसके बाद है दो सूत। दो सूत को अगर हमको mm में कन्वर्ट करना है तो फिर हमको क्या करना पड़ेगा, दो को मल्टीप्लाई करना है 3.175 mm के साथ। तो इसको कैलकुलेट करने के बाद हमारे पास आ जाएगा 6.35 mm, यानी दो सूत इक्वल होता है 6.35 mm के। और अगर हमको दो सूत को लिखना हो तो इसको लिखेंगे हम वन बाय फोर और ऊपर दो कोमा के निशान लगाएंगे। इसके बाद है ढाई सूत। ढाई सूत को भी हमको सेम ऐसे ही निकालना है और इसको जब हम mm में कन्वर्ट करेंगे तो वैल्यू आएगी 7.937, यानी ढाई सूत इक्वल होता है 7.937 के। और ढाई सूत को अगर हमको लिखना हो तो इसको हम लिखेंगे फाइव बाय सिक्सटीन। इसके बाद तीन सूत को हमको mm में कन्वर्ट करना है और तीन सूत इक्वल होता है 9.525 mm के। और अगर हमको इसको सूत में लिखना हो तो तीन सूत को लिखा जाता है थ्री बाय एट। इसके बाद है चार सूत। चार सूत को दोस्तों हम हाफ इंच भी बोलते हैं और अगर हमको इसको लिखना हो तो हम इसको लिखेंगे वन बाय टू।
और इसको जब हम mm में कन्वर्ट करेंगे तो इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी 12.7 mm, यानी चार सूत इक्वल होता है 12.7 mm के। ऐसे ही दोस्तों पांच सूत को अगर लिखना हो तो लिखा जाएगा फाइव बाई एट, और छह सूत को अगर हम लिखेंगे तो इसको लिखा जाएगा थ्री बाई फोर, और सात सूत को सेवन बाई एट। और इसके बाद है दोस्तों आठ सूत। आठ सूत इक्वल होता है एक इंच यानी 25.4 mm के। तो आठ सूत को लिखा जाता है एक लिख के उसके ऊपर दो कॉमा लगाते हैं यानी एक इंच। तो दोस्तों इतना आप समझ गए होंगे कि एक इंच जो होता है वो इक्वल होता है आठ सूत के और आठ सूत इक्वल होता है 25.4 mm के। यानी ये तीनों वैल्यू एक इंच, आठ सूत और 25.4 mm ये एक दूसरे के बिल्कुल इक्वल हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को जरूर मिला होगा। अगर आपको कुछ नहीं समझ आया तो नीचे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें। Thanks for watching.